शहर में यदि स्वच्छता की बात करें तो लगातार प्रशासन द्वारा जो है स्वच्छ मुहिम चलाई जा रही है, अमृत महोत्सव चलाया जा रहा है, जिसके तहत लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि स्वच्छ रखे शहर को। और इसी के साथ ही काफ़ी लंबे समय से, अभी से नहीं, काफ़ी लंबे समय से जो है करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं शहर को स्वच्छ बनाने के लिए, शहर को ज़ीरो गार्बेज करने के लिए। इसी तरीके से यदि बात करें तो तकरीबन आठ लाख रुपए प्रतिदिन का जो है टेंडर ठेका दिया गया है ताकि शहर में जो है कचरा उठाया जाए, डंप किया जाए। डंपिंग ग्राउंड का भी एक अलग विषय चल रहा है जिसको लेकर जो है जस्तोजहद की जा रही है, लेकिन जितना करोड़ों रुपए खर्च किया जा रहा है उसका कोई निर्णय सटीक सामने नहीं आ पा रहा। शहर के आप नागरिक हैं, आप जब शहर में चलते तो आपने देखा होगा कि कितनी गंदगी रहती है, कितनी जो है जनता भी गंदगी करती है, लेकिन जिम्मेदारी प्रशासन की यह होती है कि उसको जो है साफ़ किया जाए ताकि शहर जो है साफ़ हो। ऐसे में यदि बात करेंगे तो अब एक और जो है साफ़ सफाई के टेंडर को लेकर एक टेंडर निकाला गया है जो कि प्रभाग तीन के लिए खाली निकाला गया है। शहर के लिए अलग जो कि टेंडर चल रहा है जिसे प्रतिदिन लगभग आठ लाख रुपए जो कि खर्चा बताया जाता है, लेकिन अभी प्रभाग तीन के लिए एक अलग से साफ सफाई का टेंडर जो है लाया गया है। इसके लिए जो है काफ़ी विरोध भी किया जा रहा है। क्या विरोध है, किस तरीके का विरोध है, इसको जानने के लिए हमारे साथ थोराट जी हैं, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना कर्मचारी संघ सेना से। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके का विरोध है और इन्होंने जो है मांग की है कि इस टेंडर को रद्द किया जाए। क्या मांगे हैं, किस तरीके की जो है आज जो मुलाकात भी हुई है कमिश्नर साहब से, क्या निर्णय और क्या आप लोगों की मांग है इसको लेकर?
आज आम्ही महापालिकेच्या समोर मनसे संघटनेच्या वतीने या साफसफाईच्या प्रभाग तीनच्या विरोधामध्ये ठिय्या आंदोलन मनसे संघटनेच्या वतीने प्रवेशद्वाराजवळ सुरू केलं होतं. प्रवेशद्वारानंतर ठिय्या आंदोलन सुरू केल्यानंतर प्रशासनाला जाग आल्यानंतर प्रशासनाने सन्माननीय आयुक्तांच्या दालनामध्ये तत्काळ या विषयावर चर्चा झाली. या विषयावर चर्चा झाल्यानंतर आम्ही आमची भूमिका ठाम होती की साफसफाईचा ठेका कुठल्याही परिस्थितीमध्ये रद्द झाला पाहिजे. त्या पद्धतीने सन्माननीय आयुक्तांना आम्ही त्याचे पुरावे सादर केलेले आहेत. आयुक्तांनी सांगितलं त्यांनी अटी शर्तीला अधीन राहून जर काम केलं नसेल त्या बाबतीमध्ये आपण त्याचा विचार नक्की रद्द करण्याच्या बाबतीमध्ये करू. अजून काय ठेकेदाराच्या संदर्भामध्ये ह्या गोष्टी आम्ही सगळ्या समोर त्यांच्या आल्यानंतर त्यांनी त्या गोष्टीची सहमत दाखवलं. शहरामध्ये अशा पद्धतीने जर ठेका प्रभाग समितीचा एक दोन चार बाकी आहे तीनचा गेल्यानंतर जर अशा पद्धतीने जर ठेका वारंवार त्याच ठेकेदाराला जात असेल तर भविष्यामध्ये ते ठेकेदार काय काम करतील हे सर्व जनतेला आम्हाला संघटनेला ठाऊक आहे. आज पण काम करत असताना व्हेरीफायमध्ये यस केलं जातं परंतु ठेकेदाराच्या संदर्भामध्ये विरोध करणं ही मनसेचं संघटनेचं काम आत्ता नाही पहिल्यापासून आहे. परंतु हा अटी शर्तीला राहून कोणाकडनं कोणतंही काम पहिलं केलेलं नाही आणि त्या अटी शर्तीला अधीन राहून काम केलं न नमुळे त्यामुळे मान माननीय या संदर्भामध्ये आमच्या राज्याचे अध्यक्ष आणि मनसेचे नेते संदीपजी देशपांडे साहेब आणि आमचे सन्माननीय आमदार राजू पाटील साहेब यांच्या मार्गदर्शनाखाली आज मी ठिय्या आंदोलन चालू केलं होतं. जर याच्यातून सन्माननीय आयुक्तांच्या दालनामध्ये झालेल्या बैठकीमध्ये त्यांनी सांगितल्याप्रमाणे जर निर्णय झाला नाही येत्या चार ते पाच दिवसात पुढच्या हप्त्यामध्ये सन्माननीय राजूदादा पाटील एकमेव आमचे मनसेचे आमदार आहेत आणि मनसेचे नेते आणि आमच्या राज्याचे अध्यक्ष महापालिकेचे संदीपजी देशपांडे यांना या ठिकाणी बोलवून या संदर्भात ठेका रद्द करण्याच्या संदर्भामध्ये बोलवणार आणि सन्माननीय आयुक्तांच्या या सर्व गोष्टी आयुक्तांनी ज्या पद्धतीने मिटिंग केल्या ठेका रद्द करण्याच्या संदर्भामध्ये बोलले ठेका रद्द कसा होईल या संदर्भामध्ये बोलले आणि आमचे पुरावे देऊन त्या संदर्भात दोन्ही नेत्यांच्या समोर हे पुरावे देऊन त्या संदर्भात ठेका रद्द करण्याच्या बाबतीत हालचाली आम्ही करत आहोत.
थोरात साहब, यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि कई मुद्दे हैं, कई मुद्दों को जो है उठाया जाता है, कई सवाल किए जाते हैं, कई विरोध किया जाता है, लेकिन ये देखा गया है ज़्यादा करके कामगार संगठनाओं द्वारा कि जब कामगारों की मांग पूरी हो जाती है तो फिर वो टेंडर सही है या गलत है या फिर किस तरीके के उसमें जो है रूपरेखाएं तय करी है जो कि सही तरीके से की नहीं जाती है। कामगारों की मांग पूरी हो जाती है तो विषय जो है ख़त्म हो जाता है और इस तरीके के कई टेंडर है, कई उदाहरण हैं जो कि मांग करने पे कामगारों को हक मिल जाने पे जो है उसको हरी झंडी दे दी जाती है, लेकिन उसका कोई जो है आगे विरोध नहीं होता। तो इसमें भी अगर कामगारों के लिए जिस तरीके से विचार किया जा रहा है, उनके लिए अगर इसमें का हो जाता है, सफलता मिल जाती है, उन्हें उनका हक मिल जाता है, तो क्या तभी भी इस टेंडर को रद्द करने की मांग रहेगी या फिर जो है ये विषय यहीं पे समाप्त हो जाएगा?
या पद्धतीने मनसे संघटनेने आत्तापर्यंत जे जे आंदोलन ठिय्या आंदोलन केले त्याच्यासाठी संघटना कटिबद्ध आहे. आणि संघटनेने ह्या कोणार्कच्या संदर्भात असेल मुंबईच्या काही कॉन्ट्रॅक्टरच्या संदर्भामध्ये असेल शार्प सर्व्हिसच्या संदर्भामध्ये असेल शार्प सर्व्हिसच्या बाबतीमध्ये निर्णय घेतल्यानंतर त्यानंतर पुढे त्यांनी लोकं भरले नाही. लोकं भरत असताना कामगार आमचे या शहरातील ऐंशी टक्के कामगारांना प्राधान्य द्या जेणेकरून जे होतकरू तरुण या ठिकाणी काम करतील. परंतु या ठिकाणी या क कंत्राटदाराचा दोनशे सत्तरच्या ठेकेच्या संदर्भामध्ये पूर्वी तीनशे पाच लोकांचा पण प्रश्न प्रलंबित होता. कोर्टाने न्यायालयाने लिहिलेलं आहे काही ठिकाणी की या ठिकाणी यांचा निर्णय झाल्यानंतर महापालिकेला कधी गरज पडली कधी कामगार भरायचे असतील तर यांना प्राधान्याने न्याय द्या. असं म्हटल्यानंतर देखील त्यांना देखील न्याय न न करता अशा पद्धतीने ठेकेदार कोणती मनमानी करून आपले लोक भरायचं काम चाललेलं आहे. परंतु लोक न भरता कामगार न भरता हा ठेका रद्द व्हावा हीच मनसे संघटनेची मागणी आहे.
प्रतिदिन आठ लाख रुपए खर्चा है शहर के जो कि टेंडर चल रहा है कोणार्क का, जिसमें कचरे को डंप करके भेजा जाता है। काफ़ी उसमें जो है गाड़ियाँ भी प्रशासन ने दी है। ये ऐसा ठेका पहला देखने को मिला कि प्रशासन खुद जो है सारा खर्चा कर रहा है और जो पैसा भी खुद दे रहा है। जो नया नया प्रभाग का जो कि तीन का आ रहा है टेंडर, इसमें कितना खर्चा किया जा रहा है, इसके बारे में कुछ अंदाज अंदाजन खर्चे के बारे में कुछ पता है कि कितने का टेंडर है, किस तरीके का खर्चा होगा?
इसमें आठ साल का टेंडर है। इसमें जो पैसा गिना नहीं जाता है, जो गिनती जल्दी नहीं होता है, ये तरीके का ठेका है। जो आठ साल किसने देखा नहीं, एक साल का ठेका था, दो साल का था, तीन साल, अभी जंप मार के आठ साल का ठेका, आठ साल में किसने देखा नहीं, आठ साल में क्या होने वाला। लेकिन आज अपन देखते हैं कि जो ठेकेदार अटी शर्ती से काम नहीं करता उनका ठेका रद्द किया जाए।
आयुक्त साहब ने कहा था कि जनरल बॉडी में ठहराव पास किया गया था, उस समय कितना कार्यकाल इन्होंने दिया था, वो, वो उसके बारे में कोई जानकारी, या फिर उस समय में इन्होंने तय किया रहेगा एक साल या दो साल और आप अचानक से कह रहे हैं आठ साल?
उसमें 2019 में अटी शर्ती के अधीन महासभा में ठराव पास किया था। महासभा में ठराव पास करने के बाद में उसमें किमान वेतन के आधार पर जो कामगार को किमान वेतन के आधार पर पेमेंट करना है, उनका बैलेंस शीट चेक करके उनको उनके खाते पे पैसा डालना है, ये सब अटी शर्ती के विधान पर महासभा में ठराव पास हो गया था। उनका ठराव भी आज मेरे पास है। वो ठराव के आधार पर उन टेंडर का वो एक ठेकेदार ने कोई भी काम नहीं किया तो ये ठेकेदार का जो अटी शर्ती के अधीन काम नहीं किया तो उनका ठेका रद्द होना चाहिए। प्रशासन ने उनको क्यों एक्सेप्ट किया? प्रशासन ने करना ही नहीं चाहा, नज़रअंदाज करके ये काम करना गलत है। प्रशासन को इसमें तकलीफ होएगी। प्रशासन ये जल्द से जल्द नहीं रद्द करेंगे तो आने वाले दिन में न्यायालयीन प्रक्रिया रहेगी। प्रशासन के अधिकार के ऊपर गुना दाखिल होने की चांसेस ज़्यादा है। संगठन के सम्मानित देशपांडे साहब से बात करके आगे हम बढ़ाएंगे।
हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोराट साहब थे महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना कामगार संघ से। जिस तरीके से जो कि प्रक्रिया चल रही है, अब आपने देखा भी होगा कि इसका विरोध भी किया जा रहा है, लेकिन सोचने वाली और गौर करने वाली बात यह है कि जनरल बॉडी में इस ठराव को पास किया गया था और अब शहर के वो सारे नेता चुप हैं जो कि इसमें आवाज़ उठानी चाहिए, जिन्हें विरोध करना चाहिए, लेकिन वो करेंगे नहीं क्योंकि उन्हीं उन्हीं के द्वारा जो है जनरल बॉडी में इस ठराव को पास किया गया था, जो कि सीधी तरीके से आप देख सकते हैं कि शहर का नुकसान है। एक जगह दिन का आठ लाख रुपए खर्चा किया जा रहा है, लेकिन उसके ऊपर किसी तरीके का कोई नतीजा नजर नहीं आता। और प्रभाग तीन में प्राइवेटाइजेशन करके सफाई का जो कि टेंडर दिया गया, इसका क्या रंग रूप देखने को मिलेगा, ये देखना दिलचस्प होगा।